मत पूछो, बिल्कुल मत पूछो। जिस क्षण ने पृथ्वीराज को पृथ्वीराज नहीं रहने दिया, उस निर्दयी क्षण की बात मत पूछो चंद। बड़े कठिनाई से हम उस क्षण को भुला चुके हैं। आखेट करते समय व्याघ्र के पंजे भी हमको जितने तीक्ष्ण नहीं लगे, उससे कई अधिक पीड़ा का और कष्ट का अनुभव हम कर चुके हैं चंद। मत पूछो। महाराज, महाराज, जिस शरीर से पसीना शौर्य बनकर बहता था, वो वो शरीर आज इतना निस्तेज। महाराज, क्या क्या गोर के लोग इतने निर्दयी होते हैं महाराज? बिल्कुल ठीक कहा तुमने चंद। अगर उस वक्त तुम होते तो कांप जाते, महाकवि तुम्हारी लेखनी कुंठित हो जाती और तुम्हारी मनुष्यता थर्रा जाती। आश्चर्य है कि धरती मां ये सब कृत्य देखती रह गई। इस Prithviraj Chauhan के शरीर पर इतने अत्याचार होने के बाद भी जिसने ये सब देखा वो मां कैसे कहला सकती है? कविराज, घोषणा कर दो कि वो मां नहीं, एक पिशाचनी है, एक पिशाचनी है। महाराज, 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 आप ये कैसी बातें कर रहे हैं महाराज? क्योंकि हम समझते हैं चंद कि हमारे साथ क्या क्या हुआ। वो वो एक भयानक रात थी। अंधेरा मेरी ओर घूर घूर के देख रहा था और उतने में मुझे चार मशालें दिखाई दी और उनकी लौ मुझे इस प्रकार ललकार रही थी जैसे अंधकार रूपी दैत्य की जीवाएं हो। और उनके पीछे चार आदमी आए और उनका सरदार मुझे देखते ही उस सरदार ने घोषणा की, आज इसकी आंखें निकाल लो। मैंने कहा मैंने कहा कि हमारे जयचंद के विश्वासघात के चलते तुमने मुझे कैद तो कर लिया, उसके बाद इतना बड़ा जुल्म। अरे मनुष्यता में रहना सीखो खुदा के बंदो। मैं एक राजा हूं, भले मुझे जान से मार डालो, लेकिन एक राजा को राजा की इज्जत देना तुम्हारा कर्तव्य है। यही युद्ध का नियम है और परंपरा भी। लेकिन लेकिन इतना कहने के बाद भी चंद उन्होंने मेरी एक बात नहीं मानी और और दिल्ली और अजमेर को अपने उंगलियों के निशाने पर नचाने वाले इस Prithviraj Chauhan को जीवन में पहली बार अपमान सहना पड़ा। मेरे हाथ पैर बांध दिए गए, मेरे हाथ पैर बांध दिए गए। मैं बिल्कुल असहाय था और उतने में उतने में दो गरम लोहे की सलाखें मेरे चेहरे के पास लाई गई और दूसरे ही क्षण उन गरम लोहे की सलाखों ने मेरी आंखों के पलकों को छेद दिया और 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 मेरी आंखें निकाल दी गई।
मेरे मेरे उन आंखों में मेरे प्राण प्रिय संयोगिता की मूर्ति अंकित थी। वे वे आंखें अब नहीं रही मित्र, वे आंखें अब नहीं रही। जिन आंखों ने क्रूर राजाओं को युद्ध में निस्तेज कर दिया, जो आंखें रक्तवर्ण होकर रणक्षेत्र में लोहा बरसाया करती थी, वे आंखें जयचंद के विश्वासघात की आग में जलकर राख हो गई। और आज तुम्हारा ये पृथ्वीराज रासो एक कवि की कल्पना का साधारण अभ्यास मात्र रह गया। मेरे मित्र, अब तो ये शरीर Prithviraj Chauhan नहीं रहा, नहीं रहा, बिल्कुल नहीं रहा। महाराज, ये बार बार मुझे महाराज कहना बंद करो। मैं एक कैदी हूं, यही सत्य है और उसे स्वीकार करो मित्र। महाराज, महाराज, हमारे लिए तो आप महापराक्रमी Prithviraj Chauhan ही तो है। शेर अगर शेर अगर पिंजरे में बंद है तो क्या हुआ, आखिर आखिर वो शेर ही तो होता है ना महाराज। क्या कहा? शेर, बिल्कुल ठीक। अगर उस शेर को जीवित रखना चाहते हो चंद, तो कहां है तुम्हारी तलवार? फाड़ दो मेरा सीना। Prithviraj Chauhan के गौरव से गिरे हुए इस प्राणी को अब प्राणों की बिल्कुल आवश्यकता नहीं। इस जीवन का एक एक क्षण तुम्हारे तलवार की धार से बहुत पैना है। निकालो अपनी तलवार और फाड़ दो मेरा सीना मेरे मित्र, जल्दी करो। ये सुनते ही महाकवि चंद बहुत ही विचलित होते हैं और भावुक हो जाते हैं और महापराक्रमी Prithviraj Chauhan के चरणों में लीन हो जाते हैं। और उसी वक्त घोर का सुल्तान शहाबुद्दीन मोहम्मद घोरी अपने सिपाहियों के साथ वहां पर आता है और चंद वरदाई को Prithviraj Chauhan के चरणों में देखकर अट्टहास करता है और उपहास करके उनका व्यंग करता है। पर वाह, <laughs> बहुत खूब, बहुत वफादार हो अपने मालिक हैं। इस अंधे के पैर चूम रहे थे, अरे बरखुरदार, जरा उनकी आंखें भी तो चूम लेते, लेकिन <laughs> हमने नोच डाली आंखें। <laughs> ये सुनने के बाद चंद वरदाई कहते हैं, सुल्तान सुल्तान ये बात मत भूलिए कि हमारे लिए वो महापराक्रमी राजा है Maharaj Prithviraj Chauhan. भले ही तुमने उनकी आंखें छीन ली हो, लेकिन एक शेर की आंखें उसके दिल में रहती है। बहुत खूब, दिल में रहती है आंखें। <laughs> तो तनिक सा हम भी देखना चाहेंगे कि पृथ्वीराज हमें किन आंखों से देख रहा है तू आए। इस पर Prithviraj Chauhan उसे जवाब देते हैं, मोहम्मद घोरी, इस बात को मत भूलना कि अगर जयचंद ने विश्वासघात नहीं किया होता तो मुझे पकड़ना तेरे बस की बात नहीं थी। रही बात तुझे देखने की, अरे तू तो देखने के भी लायक नहीं है घोरी। अगर मैं अपनी अंधी आंखों से भी तुझे देख पाता तो तुझे देखना पसंद नहीं करता। अच्छा हुआ कि तूने मेरी आंखों का उजाला छीन लिया। खामोश, बकवास बंद कर अपनी। हाँ तो हम कह रहे थे कि चंद, तुम्हारी <laughs> इस वफादारी का क्या इनाम दिया जाए। बोलो बरखुरदार मियाँ, बोलो, आप एक सुल्तान के सामने खड़े हो, क्या ख्वाहिश है आपकी? और इसी मौके का फायदा उठाकर चंद वरदाई कहते हैं, सुल्तान, जब आपने मुझे एक मौका दिया ही है तो हमारे महापराक्रमी Prithviraj Chauhan शब्द भेदी बाण चलाना जानते हैं, केवल आवाज सुनकर अचूक निशाने से वे तीर चलाना जानते हैं। अगर आपकी इजाजत हो तो क्यों ना कल एक बार इनकी तीरंदाजी आप देख ले, यही मेरा इनाम होगा और यही यही मेरा तोहफा होगा। ये भी बहुत खूब। <laughs> चलो तुम्हारे खातिर इस अंधे की तीरंदाजी भी कल देख लेंगे। कल इस तीरंदाजी का इंतजाम किया जाए, हम भी बहुत बेताब है, देखे तो सही है अंधा किस तरह से तीर चलाता है। शब्बा खैर। इतना कह के शहाबुद्दीन मोहम्मद घोरी वहां से निकल पड़ते हैं और दूसरे दिन उस कैद खाने के बाहर खुले मैदान में तीरंदाजी का आयोजन किया जाता है। एक बहुत बड़े सिंहासन पर घोर का सुल्तान शहाबुद्दीन मोहम्मद घोरी शान शौकत के साथ वहां पर बैठा है और उसके सैकड़ों हजारों सिपाही उनके साथ है और बिल्कुल उनके सामने थोड़ी दूरी पर चंद वरदाई के साथ Maharaj Prithviraj Chauhan तीर लेकर हाथ में खड़े हैं। याद रहे कि दोनों आंखें ना होने के बाद भी अगर कोई तीर चलाना जानता है तो दुनिया का एक ही शख्स Prithviraj Chauhan. और उसके बाद फिर मोहम्मद घोरी हुक्म देता है, हाँ तो चंद, हमारा वक्त जाया न करो, कहो तुम्हारे इस अंधे मालिक से कि अगर दम है तो चलाए तीर, जरा हम भी तो देखें कि कैसे तीर चलाता है। फिर एक बार चंद इस मौके का फायदा उठाते हैं और अपने चंद वरदाई, जो एक महाकवि के रूप में प्रख्यात है, अपने कविता की बस दो पंक्तियों से Prithviraj Chauhan को इशारा करते हैं कि घोरी कहां पर बैठा है और कहां पर निशाना लगाना है। लेकिन चंद वरदाई जो कुछ कहते हैं वो बात सिर्फ Prithviraj Chauhan के समझ में आती है। चंद वरदाई कहते हैं, चार बास चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण, चार बास चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण, ताऊ पर सुल्तान है मच्छू को चौहान, ताऊ पर सुल्तान है मच्छू को चौहान। और बस इतना सुनने की देरी थी, दोनों आंखें ना होते हुए भी महापराक्रमी Rajasthan का गौरव Maharaj Prithviraj Chauhan ऐसा निशाना साधते हैं कि वो तीर सीधा शहाबुद्दीन मोहम्मद घोरी के सीने में घुसता है और वहीं पर उनका अंत हो जाता है। वीरता, शौर्य और न्याय का प्रतीक परम श्रद्धेय श्रीमंत छत्रपति शिवाजी महाराज और Rajasthan का गौरव महापराक्रमी Prithviraj Chauhan जी के चरणों में कोटि कोटि वंदन। बहुत बहुत धन्यवाद।